महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana pandey Margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ घर के मुख्य द्वार पर जो जल छिड़कते हैं वो जल किस तरीके से छिड़कना चाहिए जिससे कि आपको अधिक से अधिक लाभ हो सके। देखिए, मुख्य द्वार पे जल सभी लोग छिड़कते हैं, कुछ लोग जो है विशेष तरीके से छिड़कते हैं और जिस विशेष तरीके से आपको लाभ मिलता है। कुछ लोग जल छिड़कने का सही तरीका ही नहीं जानते और Vastu Shastra के अनुसार क्या सही तरीका है ये जानकर जब आप कोई काम करेंगे तो निश्चित रूप से आपको इसका पूर्ण फल मिलने वाला है। तो घर के मुख्य द्वार पर जो जल छिड़कने का सही तरीका, सही समय होता है और किस तरीके से आप उस जल को छिड़कने से अपने जो दोष होते हैं, परेशानियां होते हैं, बिना किसी पूजा पाठ के दूर कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, हर किसी के पास या तो समय नहीं है या तो थोड़ा सा ऐसा कुछ दिक्कत है जिससे कि वो मंत्र जपना या इस तरीके के समस्याएं जो हैं उनसे निवृत्त होने के लिए, मुक्ति पाने के लिए कुछ विशेष उपाय नहीं कर सकते। तो जो जल आप छिड़कते हैं, आज मैं उसी में कुछ विशेष चीज़ें मैं बताने वाली हूँ जिसको कि आप अपनी परेशानी जान लीजिए और उस परेशानी के अनुसार प्रयोग करिए, निश्चित रूप से आपको इसका फल देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कि जो लोग काफ़ी टाइम से जल छिड़क रहे हैं, क्या वो इस जल में और ये चीज़ें मिला देंगे तो उनको उसका पूर्ण फल मिलेगा या नहीं। तो दोस्तों, आपको बता देती हूँ, चमत्कारी फल मिलेगा, बहुत अधिक चमत्कारी फल। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो हमारा रसोई घर होता है उसमें देवी देवता, माँ अन्नपूर्णा के साथ साथ पितरों का स्थान होता है। अब पितरों का स्थान होता है जहाँ पे हम अपने घर का मटका रखते हैं, मटका रखते हैं यानी कि जिसमें हम जल भर कर रखते हैं। तो अब विधि ये है, जबकि सभी जो लोग जानते हैं कि हम जल भरते हैं और सुबह सवेरे जगने के बाद अपने मेन डोर पे छिड़कते हैं, बहुत अच्छा सही भी है। तो कैसे करना चाहिए पहले इस बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, जो मुख्य द्वार पे आप जल छिड़कते हैं ना, असल में ये एक तांत्रिक प्रयोग है। आपको सुनकर थोड़ा झटका लगेगा, लेकिन ये एक तांत्रिक प्रयोग है। अब इस प्रयोग में कौन सी सावधानी रखना चाहिए, तो देखिए, इसमें कोई भी आपको स्नान वगैरह करने की ज़रूरत नहीं होती है। आप पीरियड्स में, सूतक में, पातक में, किसी भी कंडीशन में आप अपने घर के मुख्य द्वार पर जल छिड़क सकते हैं। पहली चीज़, किसे छिड़कना चाहिए, तो घर के मुख्य द्वार पर जो घर की प्रमुख महिला होती हैं, प्रधान महिला यानी घर की बड़ी महिला जो हो, उन्हीं को ये जल छिड़कना चाहिए। तो इसमें किसी भी तरह से सूतक, पातक, पीरियड्स, ब्रश करना, मुंह धोना, मंजन करना, ऐसा कुछ भी शामिल नहीं है। आप उठिए, आपका मन हो तो मुंह धो लीजिए, कुल्ला वगैरह कर लीजिए, हाथ पैर धो लीजिए और आप अपने घर के मटके में से एक लोटा जल ले लीजिए। अब एक लोटा ले सकते हैं, एक किसी भी बर्तन में ले लीजिए और लेकर के आप अपने घर का मुख्य दरवाज़ा सबसे पहले खोल लीजिए। मुख्य दरवाज़ा मतलब कि जो ताला वगैरह लगा है उसको हटा लीजिए। उसके बाद उस पानी का छिड़काव कर दीजिए। ये तो साधारण विधि है जो आप सभी करते हैं, लेकिन इस पानी को छिड़कने से कैसे दिक्कतें दूर होंगी इसके बारे में भी बात करेंगे। तो सही तरीका ये है। अब दूसरी गलती जो होती है कि आप सोचते हैं कि आठ बजे नौ बजे, प्राय मुझसे भी लोग पूछते हैं जब कुंडलियाँ दिखाती हूँ, देखती हूँ तो, कि दीदी हम तो लेट छिड़कते हैं। देखिए, अगर आपका रूटीन ही वही है तो मैं क्या कर सकती हूँ, लेकिन इस चीज़ का जो फल होता है वो बहुत कम होता है और कब ज़्यादा होता है तो ब्रह्म मुहूर्त में, क्योंकि 8 बजे 9 बजे जब सूर्योदय हो जाता है तो हमारे पितर हमारी दहलीज का स्थान छोड़ देते हैं, पितर लोग चले जाते हैं। रात्रि में पितर वहीं पड़े रहते हैं, उनकी तृप्ति के लिए भी हम इस जल का छिड़काव करते हैं। तो सही तरीका कब है कि हम ब्रह्म मुहूर्त में ही ये काम कर लें। ब्रह्म मुहूर्त का मतलब कि सूर्योदय ना हुआ हो तब कर लें। ये तो हो गया पहला कि इस तरीके से आपको करना चाहिए। अब दूसरी चीज़ है कि यदि हमारे घर में बहुत ज़्यादा कलह है, लड़ाई है, झगड़े हैं और बहुत ज़्यादा दिक्कत है, किसी भी तरह से शांति नहीं है, तो क्या करेंगे? आजमा कर देखिएगा। एक बहुत प्रमुख चीज़ मैं बता रही हूँ आपको। आप अपने घर में एक तांबे के लोटे में जल भर कर रखिएगा, अपनी रसोई में, अपनी रसोई में तांबे के लोटे में जल भर करके रखिएगा। और वो किधर रखिएगा तो उत्तर के साइड में रखिएगा। रखने के बाद आप सुबह जगिएगा और जगने के बाद ना आपको कोई भी ब्रश करने की आवश्यकता नहीं, आप हाथ मुंह धो लीजिए। हाथ मुंह धो करके और इस जल में थोड़ी सी हल्दी मिलाया और आप इस जल में थोड़ी सी हल्दी मिलाएं और हल्दी मिलाकर आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए आप इस जल का छिड़काव करें। अब एक चीज़ और बताती हूँ मैं, अगर आपको इस जल छिड़कते हुए किसी ने टोका टोकी की तो इसका प्रभाव खत्म हो जाता है। इसलिए प्रयास करें कि अधिक से अधिक ये काम जब भी करें आप तो अंधेरे में ही कर लें, कोई जो है सामने से टोका टोकी ना करें, क्योंकि मैंने कहा ना ये तांत्रिक प्रयोग है और तांत्रिक प्रयोग तब जो है नष्ट हो जाता है जब सामने से टोक लग जाए। और वैसे भी टोक बहुत बुरी चीज़ है, अगर किसी की टोक किसी चीज़ को लग जाती है तो मान के चलिए कि वो काम अधूरा ही हो जाता है। तो इस चीज़ से बचकर हमें ये काम करना है। आप करिएगा, कितनी भी बड़ी आपके घर में लड़ाई झगड़े कलह कलेश का माहौल है, एक हफ्ते में आप अपना अनुभव हमको बताइएगा, बहुत चमत्कारी। लेकिन हाँ, 9 बजे 10 बजे 8 बजे करेंगे तो नहीं, आप सुबह उठिएगा सूर्योदय से पहले। तो मैं समय नहीं बता रही हूँ क्योंकि जाड़ा गर्मी में सब अपना अपना सूर्योदय जानते ही हैं कि अलग-अलग समय पे होता है, तो एक मोटी चीज़ आप नोट कर लीजिए, सूर्योदय से पहले। अब पीरियड्स में कोई है तो किसी भी तरह से ये लगेगा कि नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो कोई भी भ्रम वाले इसमें स्थिति नहीं है, बिल्कुल आप कर सकते हैं। सूतक पातक पीरियड्स किसी भी स्थिति में आपको रुकने की आवश्यकता नहीं है, ये आपको कर लेना है। अब देखिए फ़ायदे की बात तो जैसे मैंने बताया पहला कि आप जो है कलह नहीं होता, आपके घर में झगड़े नहीं होते हैं अगर आप इस तरीके से जो मैंने विशेष तरीका बताया इस तरीके से आप करते हैं तो। दूसरी चीज़ कि यदि आपके घर में धन की कोई भी आवक नहीं है, नौकरी नहीं मिल रही है या फिर जहाँ भी आप हाथ डाल रहे हैं और कुछ भी नहीं हो रहा है, तो आप क्या करें? देखिए, आप अपने घर में जब भी आप, अगर आपके घर में एक चांदी का कोई बर्तन हो, जैसे विशेषकर लोटा वगैरह हो, छोटा लोटा जो पूजा के प्रयोग में आता है, अगर वो हो तो चांदी का एक लोटा ले लीजिए और उस लोटे में आप रात को पानी अपने आरओ से भर लीजिए या जैसे भी हो मटके से निकाल कर भर लीजिए। सुबह उस जल में आप चाहे तो गुलाब जल मिला सकते हैं, या फिर आप केवड़ी का जल मिला सकते हैं या फिर इत्र मिला सकते हैं। और इसे जो है अपने घर के मुख्य द्वार पर ओम नमो भगवते वासुदेवाय कह करके आप छिड़किए। और दोस्तों ज़्यादा टाइम की बात मैं नहीं कर रही हूँ, आप नियम से ब्रह्म मुहूर्त में ये काम करके देखिएगा और एक हफ्ते में रिजल्ट आपको बताइएगा कि आपको इसका रिजल्ट कैसा लगा। तो बहुत तेज़ और बहुत शीघ्र ये चीज़ें हमें फ़ायदा करती हैं। कारण भी बता देती हूँ, क्योंकि मन में तो यही आएगा कि ये छोटी सी चीज़ हमको क्या असर करेगी। देखिए, मुख्य द्वार पे जो हम जल छिड़कते हैं ना, उसका एक फ़ायदा तो ये होता है कि हमारे घर में अगर पितृदोष के कारण प्रगति रुकी है तो वो खुद ब खुद पितर वहाँ पड़े रहते हैं और वो शीतल जल छिड़कने से, इसीलिए ब्रह्म मुहूर्त का टाइम बता दिया जाता है ताकि पितरों के ऊपर जब आप जल का छिड़काव करें तो इससे उन्हें शीतलता मिले, पितृलोक की तरफ जब वो बढ़े तो वो आपको आशीर्वाद देते हुए बढ़े। पहला तो ये बहुत प्रमुख काम हो जाता है। दूसरी चीज़ कि जब आप उसमें इत्र, गुलाब जल, केवड़े का जल कुछ भी मिलाकर छिड़कते हैं तो उससे लक्ष्मी आकर्षित होती है। तो इस तरीके से आप अपने घर में करी गरीबी और कर्ज को दूर कर सकते हैं। तो ये जो काम है आपको अवश्य कर लेना है। अब अगली चीज़ है जो कि आपको बहुत ज़्यादा मतलब आपकी बहुत दुश्मन हो गए हैं, प्राय जो है अगल बगल अड़ोस पड़ोस वाले किसी भी बात को लेकर बड़ा नकारात्मक बोलते हैं, बहुत ज़्यादा आपसे दुश्मनी हो गई। आप फिटकरी का पाउडर रखिए और आप एक गिलास कोई भी पानी ले लीजिए, मतलब मटके से आरओ से कोई भी, और सुबह जब आप जल छिड़कें तो उसमें फिटकरी का थोड़ा सा पाउडर मिला करके और आप इस जल को छिड़काव करें और 21 बार इस मंत्र का जप करें, मातर बगले विजय दाम, मातर बगले विजय दाम। मैं डिस्क्रिप्शन में मंत्र डाल दूंगी, आप करके देखिएगा। मैं लिख के बताती हूँ कि आपको एक हफ्ते में जो उपाय बताई हूँ, एक हफ्ते में इन सबसे आपको बहुत अच्छा और सकारात्मक फल मिलेगा। और इसमें कोई नहाना धोना या इस तरह की कोई दिक्कतें आपको नहीं हैं। और हाँ, मुख्य द्वार से खुशियाँ, दुख, समृद्धि सब कुछ आता है। इसलिए एक चीज़ और करिएगा, मुख्य द्वार पे अपने बहुत सारे चप्पल वगैरह मत, चप्पल तो उतारना ही नहीं चाहिए, कोशिश करिएगा चप्पल ना उतारें, घर को साफ़ सुथरा रखें, मेन डोर को साफ़ रखें, डस्टबिन वहाँ पे ना रखें। किसी भी स्थिति में ना जो मुख्य दरवाजे को गंदा आप लोग ना छोड़िए, किसी भी तरह से उसको साफ़ सफाई जो है समय पे करिए या कराइए, जैसे भी आपकी व्यवस्था हो। एक तोरण हमेशा अपने घर के मेन डोर पे लगा के रखिए, इसको हल्के में ना लीजिए, ध्यान रखें। अब कुछ लोगों में दिक्कत यह आती है कि उनका जो मुख्य द्वार होता है वो बहुत, जैसे गेट बहुत ज़्यादा बाहर होता है और एक जो दरवाज़ा होता है घर का वो आपका अंदर होता है। तो अब ऐसे में बहुत प्रश्न ये आते हैं कि हम किस दरवाजे को मुख्य दरवाज़ा मानें। तो देखिए, आपका गेट यदि बहुत बाहर है, बहुत दूर है, तो आप जो अपने घर का है, जो गेट के अंदर है, उस दरवाजे को मुख्य द्वार माने। जो भी उपाय वगैरह मैं बताती हूँ आप उसी पे कर सकते हैं, आपको इसका लाभ भी होगा। क्योंकि आपका जो दरवाज़ा, जो मुख्य दरवाज़ा होगा वो बहुत दूर होगा, इसलिए आप किसी उपाय को नहीं कर पाएंगे, कोई दिक्कत आएगी तो आप उसी दरवाजे को मुख्य दरवाज़ा माने जो आपके घर का है। तो इस तरीके से करके आप अपने नियम और इस कार्य को कर सकते हैं। और दोस्तों, उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की विशेष जानकारियाँ आपको समय समय पर मिलती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों, अब मिलती हूँ आपसे अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।